दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसी यूरोपियन कंट्री के बारे में जिस यूरोपियन कंट्री का वीजा मिल सकता है आपको बहुत आसानी से। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lithuania की। Lithuania एक ऐसी कंट्री है दोस्तों जहां की पॉपुलेशन बहुत ही कम है, लेकिन यहां पर जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है दोस्तों। और इस वक्त अपनी इकोनॉमी ग्रो करने के लिए Lithuania जो है बाहर से दुनिया भर से जो है लोगों को हायर कर रही है दोस्तों, और अलग अलग सेक्टर्स में हायर कर रही है। अभी पहले मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं Lithuania की, उसके बाद हम बाकी की बातें करेंगे दोस्तों, कौन सी जॉब्स अवेलेबल है और अगर आप Lithuania का Work Permit पाना चाहते हैं तो उसका क्या प्रोसेस है दोस्तों। सारी की सारी जानकारी जो दोस्तों आपको वीडियो के एंड तक मिल जाएगी, बस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। साथ ही आपको जॉब्स अप्लाई कैसे करना है वो भी बताने वाला हूं, इसीलिए स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। बात कर लेते हैं Lithuania की। दोस्तों Lithuania जो है बहुत पॉपुलर हो रहा है आजकल, क्योंकि यहां पर जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा आपको देखने के लिए मिलेंगी। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया, अगर Lithuania की नेबरिंग कंट्रीज की बात की जाए तो पोलैंड, लातविया, बेलारूस और रसिया जैसी कंट्रीज से घिरा हुआ है दोस्तों। और यहां पर जो है आपको लिथुआनियन भाषा बोलने वाले लोग मिलेंगे दोस्तों। यहां पर अंग्रेजी जो है फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, यहां पर लिथुआनियन बोली जाती है ज्यादातर लोगों के जरिए। तो इसीलिए दोस्तों अगर आप इस कंट्री में जॉब करने जाना चाहते हैं या फिर वर्क वीजा पे जाना चाहते हैं, पढ़ने जाना चाहते हैं, तो आपकी अंग्रेजी जो दोस्तों मीडियम लेवल से थोड़ी सी ऊपर की होनी चाहिए, ताकि आप अपनी बातों को जो है आगे कन्वे कर सकें और लोगों को समझा सकें। क्योंकि सामने वाला अंग्रेजी बोलता है या नहीं बोलता है इस चीज की गारंटी नहीं है दोस्तों, आपको लिथुआनियन समझ में आएगी नहीं, तो आपकी अंग्रेजी अच्छी होनी चाहिए ताकि आप अपनी बातें समझा सको, ठीक है। और तो और जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया दोस्तों कि बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है, हर सेक्टर में आपको जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। आपको ऑपरेशंस की जॉब देखने के लिए मिलेंगी, सेल्स की जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों, फाइनेंस रिलेटेड जॉब्स देखने के लिए मिलेगी, हॉस्पिटैलिटी, हेल्थ केयर और आपको जो है कंस्ट्रक्शन रिलेटेड जॉब्स देखने के लिए मिलेगी। और मैं आपको बता दूं, एक चीज क्लियर करना चाहूंगा दोस्तों कि Lithuania में अगर आप जाएंगे तो आपको ज्यादातर जो है सेमी स्किल्ड या फिर हाईली स्किल्ड जॉब्स देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। अनस्किल्ड जॉब्स जो है थोड़ी सी मात्रा में कम है। यहाँ पर आपको जो है ऐसी जॉब्स मिलेंगी जिसमें एक्सपीरियंस की जरूरत होगी, थोड़े एजुकेशन की जरूरत होगी। और तरीका मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि अप्लाई कैसे करना है, बस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले मैं आपको Work Permit का प्रोसेस बता देता हूं कि अगर आप Lithuania का Work Permit लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा। आपको जो है दोस्तों Lithuania में सबसे पहले जॉब सर्च करनी है। जॉब अगर आपको मिल जाती है उसके लिए अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद अगर आप उस जॉब के लिए सिलेक्ट हो जाते हैं दोस्तों, अगर आपका इंटरव्यू वगैरह आप क्लियर कर लेते हैं तो आपको जो है आपका एम्प्लॉयर एक जॉब ऑफर लेटर देता है दोस्तों। ऑफर लेटर के बाद जो है दोस्तों आपका एम्प्लॉयर आपसे सारे डॉक्यूमेंट्स मांगता है, आ, मतलब जो भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे दोस्तों, एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंट्स और एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स, आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ मांगने के बाद, सीवी Cover Letter वगैरह मांगने के बाद दोस्तों वो अपनी कंट्री में आपके Work Permit के लिए अप्लाई करता है। Work Permit आने में जो है दोस्तों चौदह से बीस दिन लग सकते हैं, इक्कीस दिन भी लग सकते हैं। जब आपका Work Permit एक बार बन के आ जाता है दोस्तों तो आपको जो है आपका Work Permit सेंड किया जाता है और उस Work Permit के बेसिस पे जो है दोस्तों आप अपनी कंट्री में वर्क वीजा ले सकते हैं। ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है। सबसे मेन मकसद जो होता है दोस्तों जॉब पाने का होता है। आपको जॉब्स ढूंढनी ही पड़ेंगी। अगर आपको जॉब मिल जाती है बहुत अच्छी बात है दोस्तों, नहीं मिलती है तो आपको थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है।
जॉब्स अप्लाई करने के लिए आपके पास एक सीवी कवर लेटर होना चाहिए दोस्तों, वो भी यूरोपियन फॉर्मेट का। अगर सीवी कवर लेटर खुद से बनाना चाहते हैं दोस्तों तो आप चले जाइए यूरोपा डॉट ई की वेबसाइट पे, अदरवाइज आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो दोस्तों आपको हमारा नंबर मिल जाएगा, हमारे नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हमसे जल्दी से जल्दी संपर्क करिए दोस्तों और अपना सीवी कवर लेटर बनवा लीजिए। अभी मैं आपको जो है डायरेक्ट वेबसाइट पर लेकर चलता हूं और जॉब अप्लाई करने का तरीका बताता हूं। तो चलिए ले चलता हूं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
दोस्तों Lithuania के जिस एजेंसी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, इस एजेंसी का नाम है work in Lithuania. आप देख सकते हैं यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है अप्लाई, गेट हायर्ड और रीलोकेट। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में प्रोसेस बताया था दोस्तों कि प्रोसेस यही होगा, जॉब अप्लाई कीजिए, अप्लाई करने के बाद सिलेक्ट हो जाइए और रीलोकेट कर जाइए। दोस्तों आपको रीलोकेट करना है तो जॉब जरूरी होगी, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है accelerate your international career by matching with companies ready to give you the challenges and opportunities you are looking for. ऐसी कंपनीज में जॉब के लिए अप्लाई कीजिए जो कि आपको ऑफर दे सकती है और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ दे सकती है दोस्तों जिससे कि आप Lithuania पहुंच सके। दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, डिस्कवर Lithuania और ब्राउज जॉब्स। तो डिस्कवर Lithuania पर क्लिक करके जो है आप Lithuania के बारे में जानकारी वगैरह ले सकते हैं। तो हम सिंपली यहाँ ब्राउज जॉब्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ब्राउज जॉब्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ देख सकते हैं एक सौ एक ओपन पोजीशंस अवेलेबल है दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर थोड़ी जो है आपको कम ही जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों। अगर आप ज़्यादा नंबर में जॉब्स देखना चाहते हैं तो लिंक्डइन और इंडीड जैसी वेबसाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको हाईली स्किल्ड जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी और ऐसी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी जो कि फॉरेन वर्कर्स के लिए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए सीनियर स्पेशलिस्ट की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर भी anti money laundering compliance specialist की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। सीनियर प्रोसेस मैनेजर की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद फाइनेंशियल एनालिस्ट की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद पीपल ऑपरेशंस मैनेजर की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद कमर्शियल से रिलेटेड कोई जॉब जॉब अवेलेबल है। ड्रूपल डेवलपर की जॉब अवेलेबल है। सीनियर डेटा एनालिस्ट की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पर जर्मन स्पीकिंग जॉब के बारे में बताया जा रहा है दोस्तों। तो जर्मन स्पीकिंग अगर आप हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर क्वालिटी एश्योरेंस टेस्ट स्पेशलिस्ट की जॉब अवेलेबल है। टी आई ए टेक्निकल कंसल्टेंट की जॉब अवेलेबल है। फ्रंट एंड इंजीनियर की जॉब अवेलेबल है। अकाउंटेंट की जॉब अवेलेबल है। क्लर्क की जॉब अवेलेबल है। लीड की जॉब अवेलेबल है। ऐसी बहुत सारी जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। आप इजीली इनमें से किसी भी जॉब पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ये लीड है अकाउंट्स रिसीवेबल, इस पर क्लिक करके यहाँ व्यू जॉब वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है इस जॉब के बारे में जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक हफ्ते पहले जो है जॉब ऐड की गई थी। आप इस जॉब के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाइए। सीनियरिटी लेवल क्या होने वाली है, स्पेशलिस्ट की जॉब अवेलेबल है। स्किल्स एम एस एक्सेल चाहिए तीन सालों का कम से कम, एम एस वर्ड तीन सालों का कम से कम। लैंग्वेजेस आप देख सकते हैं इंग्लिश बी टू, आपके पास मतलब जो मीडियम लेवल होती है दोस्तों उसमें भी आपको बी टू चाहिए, ठीक है। बी वन बी टू में बी टू चाहिए आपको। एक्सपीरियंस में तीन साल होना चाहिए कम से कम अकाउंटिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज में। उसके बाद मंथली सैलरी आपकी क्या होने वाली है आप देख सकते हैं, करीब आपको इकतीस सौ बत्तीस सौ यूरोज़ के करीब सैलरी मिलने वाली है दोस्तों। कॉन्ट्रैक्ट टाइप फुल टाइम होने वाला है। उसके बाद यहाँ नीचे कौन सी कंपनी ने जॉब दी है दोस्तों, पोस्ट की है, वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद जॉब डिस्क्रिप्शन में आपको क्या क्या करना पड़ सकता है, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई हैं दोस्तों, आपको ये पढ़ लेना है। उसके बाद आपका बैकग्राउंड क्या क्या होना चाहिए वो भी आपको पढ़ लेना है। यहाँ पर सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और कंपनी क्या क्या ऑफर कर रही है वो सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है to apply for this job posting you must log in. आप लॉग इन कर सकते हैं ऐसे क्लिक करके, log in as a candidate और कंपनी। आप कैंडिडेट की तरह करना चाहते हैं या कंपनी की तरह, तो ये ऑब्वियसली बहुत आसान है, हमें कैंडिडेट की तरह करना है दोस्तों, क्योंकि हम कंपनी तो है नहीं, ठीक है। कैंडिडेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप फेसबुक या फिर लिंक्डइन वगैरह से डायरेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट है तो ऐसे कर लीजिए, अदरवाइज़ यहाँ पर रजिस्टर ईयर पे क्लिक कीजिए तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ गया दोस्तों आपके पास। नेम डालिए, सरनेम डालिए, ईमेल एड्रेस डालिए, पासवर्ड डालिए, पासवर्ड को रिपीट कीजिए, कंट्री ऑफ रेजिडेंस डालिए, कौन सी कंट्री में रहते हैं, ठीक है, सिटीजनशिप कौन सी कंट्री की है, अगर आप इंडिया से तो इंडियन आएगा दोस्तों। यहाँ इन दोनों ऑप्शंस पे क्लिक करके रजिस्टर पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप ये करते हैं दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन जो सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद सीवी वगैरह अपलोड करके जो है आपको जॉब के लिए अप्लाई करना होता है दोस्तों। यही प्रोसेस होता है, सिंपल सा प्रोसेस। आप इस प्रोसेस के जरिए यहाँ पर जितनी भी जॉब्स अवेलेबल हैं उन सभी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं नैसडैक पे कंपनी का नाम है, सेपियंस नाम की कंपनी जो हायर कर रही है दोस्तों। यहाँ देखिए बॉल्टिक असिस्ट करके जो है कंपनी का अकाउंटेंट के लिए हायर कर रही है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अलग-अलग कंपनीज की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आई होप कि आप समझ चुके होंगे दोस्तों जो मैंने आपको बताया इस वीडियो में। अगर आपको समझ में आया है तो आप ज़रूर इस वेबसाइट पर आइए और ख़ुद के लिए जॉब सर्च कीजिए दोस्तों, और इस वेबसाइट को अच्छी तरीके से एक्सप्लोर कीजिए। अगर आप एक घंटे दे देते हैं इस वेबसाइट पर दोस्तों तो आपको जॉब अप्लाई करना क्या, आपको इस वेबसाइट के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। ये वेबसाइट किसने बनाई है, किसकी वेबसाइट है, किस किस टाइप की सर्विसेज आपको मिलती है, सब कुछ आपको जो है इस वेबसाइट पर पता चल जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो आई होप समझ चुके हैं दोस्तों, समझ चुके हैं तो जल्दी से इस वेबसाइट पर आइए, वेबसाइट पे आके जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए। और वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।